आमीन, तिश्रीफ रखिएगा अभी वक्त है कि अम्दम्द के कलाम में से लासे मक्सूस विर्द को सुनें जिसके पास इसको दम्दम्द का क्राम है वो मेरे साथ मिलकर निकाल लिएगा नए रहत नामे में मुकदस पालू सरसूल का ख़त रुम्यों की किशिया के नाम चौथा बाब और उसकी पहली आयत से लेकर पच्चीसवी आयत तक हम पुर्दम्द के कलाम को सुनेंगे और इस मकसूस विर्द की तलावत के लिए मैं दावत दूँगा मिस रिबा को के वो सामने आये और तलावत के लाम में हमारी रहनमाई करें हमारे लिए आज की तलावत पलूस रसूल के नाम रूम्यों का ख़त। जोधा बाप एक तहली काम पर शिताया था पर हम क्या कहें कि हमारे जस्मानी बाप अबरहाम को खासिल हुआ क्योंकि अगर अबरहाम अमाल से रास्थ भास ठेराया जाता तो उसको फखर की जगा होती लेकिन खुदा के नजीक नहीं किताबि मुकदस क्या कहती है ये के अबरहाम खुदा पर एमान लाया और ये उसके लिए रास्थ बाजी किना गया काम करने वाले की मजदूरी बख्षिश नहीं बलके हक समझे जाती है मगर जो शख्थ काम नहीं करता बलके बेदीन के रास्थ बास जाने वाले पर एमान लाता है उसका इमान उसके लिए रास्थ बाजी गिना जाता है चुनाचा जिस शख्थ के लिए खुदा ब्यार आमान के रास्थ बाजी मस्खूब परता है डावड भी उसकी मबारिक हाली इस तरह बियान करता है यह मुबारिक है वो जिनके इबदकारे आमापने और जिन गुनाच ठांके गए मुबारिक वो शख्थ है जिसके गुनाच खुदावद मस्खूब नाँ करेगा बसका यह मुबारिक बादी मक्तूनों ही के लिए है या ना मक्तूनों के लिए भी क्योंकि हमारा दावा ये है कि अबरहाम के लिए उसका इमान रास बाजी की ना गया पसकिस खालत में गुना गया मकतूनी या ना मकतूनी में मकतूनी में नहीं बलके ना मकतूनी में और उस ने खत्ना का निशान पाया कि उस इमान की रासबाजी पर मुहर्ड हो जाए जो उसकी नामक्तूनी की हालत में हासिल था ताके वो उस सबका बाप ठहरे जो बावजूद नामक्तून होने के इमान लाते हैं और उनके लिए भी रासबाजी मस्हूब की जाए और उन मक्तूनों का बाप हो जो ना सिर्व मकतून हैं बलके हमारे बाप अबरहाम के उस इमान की भी पैड़ भी करते हैं जो उसे ना मकतूनी की हालत में हासिल था क्योंकि ये वादा के वो दुन्या का वारिस होगा ना अबरहाम से ना उसकी नसल से जो शरीयत के वसीला से किया गया था बलके इमान की रासबाजी के वसीला से क्योंकि अगर श्रीयत वाले ही वारिस हो तो इमान बेफाइदा रहा और वादा लाहासल ठहरा क्योंकि श्रीयत तो गजब पैदा करती है और जहां श्रीयत नहीं वहां हुकम अदूली भी नहीं इसी वास्ते वो मिरास इमान से मिलती है ताके फजल के तोर पर हो और ववादा कुल नसल के लिए काईम रहे ना सिर उस नसल के लिए जो श्रीयत वाली है बलके उसके लिए भी जो अबरहाम की इमान वाली है वही हम सब का बाप है चुनाचा लिए कि मैंने तुझे सब ही मैंने तुझे बहुत सी कौमो का बाप बनाया उस खुदा के सामने जिस पर वो इमान लाया और जो मुर्दों को जिन्दा करता है और जो चीजे नहीं हैं उनको इस तरह बुला लेता है के गोया वो है वो ना उमीदी की हालत में उमीद के साथ इमान लाया ताके इस कोल के मताबिक कि तेरी नसल ऐसी ही होगी वो बहुत सी कौमों का बाप हो और वो जो तकरीबन सो बरस का था बावजूद अपने मुर्दा से बदन और सारा के रहम की मुर्दगी पर लिखास करने के इमान में जईफ ना हुआ और ना बे इमान होकर खुदा के वादा के शक किया बलके इमान में मजबूत होकर खुदा की तमजीत की और उसको कामिल एक्टात हुआ कि जो कुछ उस ने वादा किया है वो उसे पूरा करने पर भी कादिर है इसी सबब से ये उसके लिए रास बाजी गिना गया और ये बात कि इमान उसके लिए रास बाजी गिना गया और ना सिर उसके लिए लिखी गई बलके हमारे लिए भी जिनके लिए इमान रास बाजी की ना जाएगा इस वास्ते के हम उस पर इमान लाए हैं जिसने हमारे खुदावन यसु को मुर्दों में से जिलाया वो हमारे गुनाहों के लिए हवाला कर दिया गया और हम को रासबास ठहराने के लिए जिलाया गया कलाम मुकद्स के पड़े और सुने जाने पर खुदावन का शुकर हो अभी वक्त है कि हम खुदावन के कलाम को सुने दहाय तद्द्द से मैं दर्खास करूंगा रेवरेंट डाक्टर अलताव कांसे के खुदावन ने हम सबों के लिए जो ने कलाम अता किया है हम सब तक पुंचाएं और इस कामल उमीद से के खुदावन अपने कलाम के वसीला हमें बरकत देने वाला है हम अपना देहना हाथ उठाएंगे बुलंद आवास से कहेंगे आमीन एक बर फिर गहेंगे आमीन आए हम चंद लगों के लिए अपने सरों को जुकाएं और दुआ मांगें खुदा मन तेरी हजूरी में हाजर होते हैं और तेरा शुक्र बजा लाते हैं तेरी उन बेश्मार महरबानियों के लिए बरकात के लिए जो तुने हमें सौंप रखी है अता कर रखी है पिर आज के दिन के लिए जो तुने हमारी जिन्दगियों में हमें अता किया कि ना सिर्फ तेरे पाक घर में मुकदस हैकल में हाजर होकर तेरी आवाज सुनें और तेरी हम दोसना करें बलके किलीसियाई रफाकत और शिराकत में भी शामल हो सके जितने जीजीज फेस्बुक पर यूट्यूब पर आउनलाइन आज के जिन्दगी बक्ष कलाम को सुन रहे हैं उन सबों के लिए भी दुआ है खुदामद अपनी शिफकत और रहमत का हाथ उन पर भड़ाए रखना हर बिमारी दुख तकलीफ परिशानी में उनका शामले हाल रहना और अपने मुफ्द फजल से उन पर अपने कर्म की निगाह रखना आज रुहल कुदस के विसीला हमारी रहानमाई करना और जो कुछ सुने समझे वो सीखने की कोशश करें और आज के जिन्दगी बक्ष कलाम के विसीला इमान की पुख्तगी हासल कर सकें तेरे ही कदूस नाम में मांगते हैं आमें मेरी तरफ से आप सबों को सलाम कबूल हो आप एक दूसरे को सलाम कीजिएगा एक दूसरे को कहें खुदामद आपको बरकत दे हमने रोमियों के खत को शिरू किया है जो पुलूस रसूल ने बड़े ही खुबसुरत अंदास से लिखा है जिसमें जिन्दगी का कोई ऐसा पहलू नहीं है जिस पर पुलूस ने रोशनी न डाली हो और ये हमारे लिए बाएस बरकत है हमने इस खत में मुकदस पुलूस रसूल का तौारफ और खुशखबरी के हवाला से पहला पैगाम सुना था उसके बाद जो दूसरा पैगाम था वो खुदा की अदालत के हवाला से था और तीसरा पैगाम यहुदी और श्रियत के हवाला से था और पिछले सब्थ जो पैगाम था रोम्यों के खत में से वो चौतह पैगाम था कि कोई नेको कार नहीं सबने गुना किया और खुदा के जलाल से महरूम रहे और आज पांचवाँ पैगाम है जो रोमियों के इसी खत में चौथ बाब में हम सीखेंगे और ये है खुदा का वादा इमान के वसीला से मुस्सर होता है यहर दोर में बड़ी ही एहमित रखता है इमान और खुदा का वादा इमान के विसीला से जिस शक्स पर हम इमान ही नहीं रखते उससे क्या तो अको रखेंगे जिस पर हमें भुसा ही नहीं उससे क्या तो अको रखेंगे जिन पीरों फकीरों के पीछे आप जाते हैं अगर आपका ये इमान है कि वो कुछ भी नहीं तो फिर आपको कुछ हासल नहीं होगा लेकिन अगर आप नफसियाती तोर पर काईल है कि ये कुछ करेगा तो फिर आप पीछे पीछे दोड़ते हैं लेकिन एक वक्त आता है जब आपको समझ आ जाती है कि ये तो हमारी ही तरह का इंसा है इसको किस ने बनाया है इसको किस ने वो देर रखी है किसकी पाक मर्जी से ये चलता फिरता है और फिर ऐसास होता है कि काइनात में एकी शक्सित है जिसका ना कोई शुरू है और ना कोई आखर है उसके बेश्मार नाम है जो बहुत सरे मज़ाहब में लिये जाते हैं मुख्लिफ नाम है उसके लेकिन आम तोर पर पंजाबी लोग कहते हैं उपर वाला या निली चहत वाला या रब का लफस भी इस्तवाल करते हैं ठीक है, खब्सूर्त नाम है हमसे अबराणी या युनाणी या अरुबी नाम के दफाह नहीं बोले जाते तो ठीक है उपर वाला भी ठीक है रब भी ठीक है, कुद्रत वाला भी ठीक है, बेशमार नाम है, लेकिन अजीजो, आज जब मैं ये कहता हूँ कि खुदा का वादा तब ही पूरा होगा, जब हमारा इमान उस पर होगा, इमान अगर किसी इनसां पर है, तो फिर वो खुदा से आप कैसे उमीद रखेंगे कि य खुदा वादा पुरा करेगा, ठीक है जी? अब दो कश्टियों में तो पौनी रख सकते ना, अब दो लोगों पर या दो शक्सियात पर बरोसा करें कि ये नहीं तो ये कर देगा, ये नभी नहीं तो ये नभी कर देगा, और ये सोचें कि भी मैं हर नभी से बड़े च्छ तौलकायत रखना चाहता हूँ, और नभी भी हम खुद ही बना लें, कि मेरा यही सब कुछ है, रसूल भी हम खुद ही बना लें, अपने नाम भी रख लें, और दीनी रहनमाओं में जो बड़े बड़े नाम है वो रख लें, मैंने एक लफ सुना है आलम, मैंने उसका जिकर किया कि दफार, एक मैंने नाम और सुना है, शमसुल आलम, शमस सुरज को कहते हैं, यहनि ऐसा आलम जो है, सुरज ऐसी रोशनी रखता है, जिस तरह नहीं हम कहते हैं, बिशिप और उसके बाद आर्च बिशिप है, शमस, शमसुल आलम, क्या बात है, कौन सा इंसा है जो इतनी कुद्रत और इक्तियार रखता है, दुनिया के बेश्मार बादशा आए और गए, अपने वक्त पर आए और चले गए, जो जो हमारी जिन्दगी के दिन बुड़ापी की दिर्फ जाते हैं, तो हम समझ जाते हैं कि अब, अब मेरे इस जहां से जाने का वक्त आ रहा है, ये निजाम कुद्रत है, जितनी मर्जी हम कोशिश कर लें, इनसा का एक्तदार भी मुक्सर होता है, उसके वसाइल भी महदूद होते हैं, उसकी उमर की हद भी मुक्रर है। लेकिन खुदा हमें ये सिकhाना चाहता है, कि जो वादा मैंने किया है, उस पर इमान लाओ, वो मुस्सर है, वो असर रखता है, जो इनसाँ वादा करता है, वो इतना मुस्सर नहीं है, वो गेर मुस्सर भी हो सकता है। और रजीज़ों इस बाप में चौते बाप में जो खुबसुरत मिसाल है वो इबरहाम की है उसका पहला नाम इबरहाम है जब वो मुलक एराक से निकला उस वक्त तो कोई दुनवी दीन नहीं था वो बुद्परस्ट लोग थे बुद्तों के मानने वाले थे और अगर हम रोमियो के खत का मुतालग करें तो इनके अपने अपने देवता और अपने अपनी देवतियां थी और आज के दोर में भी यॉरोप में और हमारे बरिसगीर में हिंदोस्तान में बहुत सरे देवता और देवतियां हैं और जो लोग क्लासिकल म्यूजिक सीखते हैं मैं उनसे कभी कबार सुनता हूँ कि उनकी बहुत सारी जो रागें हैं वो देवी और देवताओं के हवाला से हैं अब अजीज़ो अबरहाम को तो एक ऐसे खांदान से बुलाया गया जो बुद्परस था उसका खुदा से कोई गेहरा तौलक नहीं था शायद इतना ही जामता हो कि कोई है जो उनको संभाल रहा है इस सब्सक्त होगा जिस तरह लोग सुरुज को शमस को अपना देवता समझते थे चांद को अपना खुदा मानने वाले देवता मानने वाले आज भी करोड़ों बलके की अरब अबादी हैं उनकी जो चांद को मानते हैं अब आप अंदाजा कर सकते हैं कि और कितने कितने अजीब गरीब जानवर हैं जिनके उन्होंने शबीहें बना रखी हैं जिनको मानते हैं अपने बदन पे टाटू बनाए हुए हैं उन जानवरों के उनकी शबीहें बना रखी हैं और अजीज़ों इबरहाम का पस मनजर भ को सिखाने के लिए नसले इनसानी को सबग देने के लिए इनसानी तारीख में से एक ऐसे शक्स को चुनता है एक ऐसे खांदान को चुनता है जो बे उलाद थे उन्हें चुना ताकि वो दुनिया को सिखा सके बनिनों इनसा को सिखा सके कि मैं काद्रे-मोत्लिक हूँ मैं अख्तियार रखने वाला हूँ कुद्रत वाला हूँ उसको ये कहा अपने खांदान को अपने रिष्टेदारों को नातादारों को चोड़ और जहां मैं कहता हूँ वह चल और हो मुलक किनान में जिसको आज के दौर में लोग फलस्तीन भी कहते हैं मुलक किनान बहुत बड़ा मुलक था उस दमाना में अब तो वो बहुत सारे छोटे-छोटे मुमालिक में बढ़ चुका है उस दौर के मुलक किनान की बहुत सरी जुबाने भी थी बड़े मुख्लिफ कल्चर तहजीबें थी अगर आप बाइबल मुकद्स के नक्षे को देखें तो आप एहरा होंगे मुलक किनान कितना बड़ा था और कौन कौन सी नसल वहां पर आबाद थी उनकी जुबानें क्या थी हुँगें, और वो खुदा को छोड़कर बुद्तों की पुझा करते थे खुदा की तोहीन करते थे और मैं मिहसेज्स करता हूँ इसलिए खुदांध मुसा को भी पहला होक्म यही दिया था कि तु एक खुदा को मानना, बुद्तों की पुझा ना करना अपने लिए को ऐसी शबी ना बना ले ना हाथ की बनाए हुई शबी को ही सिजदना करते रहना तू शक्सियत प्रस्ती की तरफ मायला होना एक और लफज है मादियत प्रस्ती रुपया पैसा मालो दौलत मालो दौलत या चंद महंगी चीज़े अपने पास रखके उन्ही की तारीफ करते रहना और वो दूसरों को बताते रहना कि मेरे पास बहुत कुछ है अजीजो मादियत प्रस्ती बीतो बुद प्रस्ती है शक्सियत प्रस्ती बीतो बुद प्रस्ती है और ये उस दोर में आम थी, आज भी आम है और खुदा अब्रहाम को वहां से निकलता है मुलक के किनान मे लाता है बूदोबाश वहां करवाता है शायद उसको पूरे मुलक का दौरा करवाना चाहता है कि वो देख लेकि ये मुलक उसकी नसल को मिलेगा मादा किया है मैं ये मुल्क तेरी नसल को दूँगा अब एक बंदा जिसके पास ना असला है ना कोई और ताकत है चंद मुलाजम है और खाने पीने का थोड़ा से सामान है वो कितने दिनों तक चल सकता है और वो निकल पड़ा और उसने हुक माना वो खुदा पर इमान लाया और यहां खुबसुरत आयत है कि अबरहम क्या शरीयत की वसीला से रास्तमास ठहराया गया आँ मुझे बताईए कज़र आप शरीयत किस दौर में इनसानों को मिली मुसा के दौर में न लिखी हुई शरीयत हजरत मुसा के दौर में मिली और खुदा ने खुद लिखकर दो तख्तियों पर वो दस एकाम दिये वो तूट भी गए और दुबारा से लिखवाए गए और जब दिये गए तो मन्जर ही उस पहाड का अजीब और जलाली और खौफ नाग था वो खुदा की मुझूदगी और उसके जहूर को उस नजारे को पेश करता था अब इबरहाम तो इस वक्त नहीं था ना इबरहाम तो इससे बहुत पहले था इबरहाम को रास्तबास कहा गया वो इमाल के वसीलह से नहीं बलके इमान के वसीलह से किस के वसीलह से कि वो इमान ले आया और चल पड़ा अब मैं ये लफ्स बीसियों बार अपने पेगामात में सुना चुका हूँ कह चुका हूँ, इसके मानी बियान कर चुका हूँ आज बहुत सरी तन्जीमों के बेशमार मसीही रास्तबास को समझते हैं कि हम पाक लोग हैं, बेगुना लोग हैं ये उसके मानी नहीं है, रास्तबास का मतलब है वो शक्स जो खुदावन की नजर में मकबूल ठहरा मकबूलियत जिसको मिल जाती है कि ठीक है मैंने तुझे कबूल किया वो शक्स जो खुदा की नजर में मकबूल ठहरा ये जो असली जुबान है न बाइबल की पुरानी जुबान उसके बानी है आप अजीजो वो इमान के वसीले रास्त बाज ठहरा है इमाल के वसीले नहीं अगर हम इमाल के वसीले से खुदा की हजूरी में मकबूल ठहर सकते हैं तो फिर हर कोई अपने आप पर फखर करेगा कि देखो मैंने अच्छा काम किया है मैंने दूसरों की मदद की है बाइबल में लिखा है कि तुम नेक काम करने में हिम्मत नहारो तुम फखर करेगा अपने पर फखर करेगा देखा है मेरे हाथ में कितनी शफा है मैं दुआ मांगता हूँ तो मुरी स्टीक हो जाता है वो अपने आप पे फखर करेगा वो कहगा देखो पानी की बोतर लाओ मैं इस पानी पे दुआ करूँगा जब तुम इस पानी को पी ओगे तो तुम शफा पाओगे वो अपने आप पर फखर करता है वो शफा देने वाले शाफी का जिकर दिल से नहीं करता कि दफ़ा वो बराए नाम कह देता है कि अल्ला बला करे लेकर वो उस शफा को ये कहने की कोशश करता है कि मेरी वज़ा से तुझे शफा मिली अब तु मेरे पास ही हदिये और नजराने लेकर आजा और यूँ उसको खुदा की कलीसिया से भी अलग करके शक्सियत परस्ती की तरफ माइल करने की कोशश करता है कि अब वो बस मेरी ही पूजा किया करे मुझे ही या वो बहुत पहुंचा हुआ बुजर्ग समझे मुझे बड़ा रुहानी शक्स समझे अजीजो खुदा को ये पसंद नहीं है क्योंकि वो तो खालक मालक है वो इख्तियार अता करता है वो शफा देता है और वो ही रुहानी और दुनवी बरकात से माला माल करता है अब अजीजो लिखे है कि जो युनानी जुबां का लफ़ है रास्त बास मैंने कहा कि खुदा के जुदूर्ग जो काबल कबूल है अब इनसान खुदा को इसलिए काबल कबूल होता है कि वो युस्व मसी पर इमान इमान ले आता है यनि इलाही इंतजाम क्या है कि जो कोई बाप के पास जाना चाहता है वो बेटे के वसी ले जाएगा और बेटे को पुराने आहद नामा में भी हम बीस्यों दफ़ा देखते हैं उसके बारे में पढ़ते हैं दौन नभी की किताब उसका दूसरा बाप बड़ी ही खुबसुरत खुबसुरत अंदास से उसे पेश करता है अजीजों जब हम ये कहते हैं कि शरीयत क्या है वो कुछ भी नहीं है तो इसका ये मतलब नहीं है कि हम शरीयत की हुक मदूली करें शरीयत हमें ये सिखाती है कि तुमने खुदा तक कैसे पहुंचना है मसी तक कैसे पहुंचना है मसी तक पहुंचने के लिए हमारी उस्ताद बनती है और हमें ये सिखाती रहती है कि गुना क्या है अब जब हम ये सीख जाते हैं कि ये गुना है और अब हमें अपने इमाल भी बेहतर बनाने चाहिए तो खुदा फिर हमारा इम्तहां भी लेता है कि इमान के वसीला तो ये मुझे पर इमान ले आया बला अब मैं देखूं जो नेमतें जो बरकात मैंने इसको दे रखी हैं थोड़ी सी वापस लेके देखो इनसानी फित्रत क्या है जब तक खुदा का करम हम पर रहता है दुनवी लिहाद से माल दौलत के हवाला से या शान और शौकत के हवाला से या इनसानी जो और मुफदात हैं उनके हवाला से तो हम खुदा और खुदा मंद खुदा मंद करते रहते हैं आमीन और हैललुया उसकी तारीफ करते रहते हैं जो ही खुदा हम से कोई बरकत ले लेता है तो हम खुदा की तारीफ करना भूल जाते हैं शुक्र अदा करना दूल जाते हैं यह इन्सानी सोच है हम इन्सानों में भी आपस में भी ऐसा ही करते हैं जब तक किसी से फाइदा है तो ठीक है तोना सा फाइदा ना मिला तो फीचहट गए नाराज हो गए फिर खुदा भी इमतहा लेता है और उसका इमतहा कितना खुबसुरत था कि देखेंगे मेरे कहने पे मुलक एराग तो छोड़ाया कस्तियों के अलाके को छोड़ाया मैं इसे कहा था मैं तुझे बहुत बड़ी कौम बनाऊंगा अब जब मैंने इसको बेटा अता कर दिया है बेटे का नाम क्या था इबरहाम के बेटे का क्या नाम था जी इस हाक तो फिर कहा इसको मेरे लिए कुर्बानी के लिए पेश कर दे कुर्बान कर दे मेरे लिए अजीजों स्वाना में लोग देवी देवताओं के सामने अपने बच्चों को कुर्बान किया करते थे जिसे वो बहुत प्यार करते थे देखें देवी देवताओं की खाहश के मताबब या जो पत्थर के बने हुए बद थे ना उनके जो पुजारी थे या वहाँ जो खिद्मत करने वाले थे उनके कहने पर वो अपने बच्चे बच्चियों को उन देवताओं के सामने ले आते थे क्योंकि बुद्ट तो बोलते नहीं थे ना पत्थर के बनाए हुए लखडी के बनाए हुए मटी के बनाए हुए बुद्ट तो बोल ली सकते थे ना वहां खड़े जो लोग थे जो ब्राए नाम कह लें या असर रखते थे जिनका ये रोजगार बन गया था कि उन्हें वहां कमाई खानी है वो कहा करते थे देखो देवता के सामने अपनी बेटी बेटे को लाओ पेश करो गुर्बान करो और वो करते थे फिर अजीजों अपनी बेटीों को भी वहां देव दासनियाओं ने कहते हैं हिंदी में और वो वहां दे आते थे कि यहां खिदमत करेंगी ये उनका इमान था अब जिस दोर में ये चलता था खुदा ने ये सोचा कि मैं बला इबरहाम से भी कहूं कि जरा अपना बेटा ला और कुर्बान कर पसमंजर है ना क्यों कहा गया बला देखो इसका जेहन भी वही है के नहीं और जरा मैं टेस्ट करूँ इसको अजीज़ों दो लफ़ हैं एक है टेस्ट इम्टहा और एक है अज़वाईश जिसको हम टेम्टेशन कहते हैं अज़वाईश अबलीस की तरफ से होती है और रिकाया अबलीस यस्व मुसी को आजमाने के लिए ब्याबान में जा मिलता है और तीन बड़ी बड़ी आजमाशें यस्व के सामने रखता है वो आजमाश बसा अखात हम भूल जाते हैं कि मुझ पर जो मुश्किल आई है ये आजमाश है या इमतहा है कि दफ़ा बिमारी को भी हम समझ लेते हैं ये अजमाश है या हम भूल जाते हैं कि नहीं ये इमतहा है खुदा अब मेरे इमान का इमतहा लेने लगा है अब वो चेक करने लगा है कि मैं इसको देता तो बहुत कुछ रहा देखो मैंने इसको बढ़ापे में बेटा दे दिया है देखो मैंने इसको ये कह दिया है कि तू बहुत सरी कौमों का वारस होगा, मालक होगा कौमों का बाप कहलाएगा अब बहुत हमानता है कि नहीं और वो खुबसुरत कहानी पदैशकी किताब की इबराहम ने हुकमाना यनि उसके इमाल का इम्तहा भी हो जाता है इमान का भी इम्तहा जाता है इसलिए अजील मुकद्स में यकूब के आम खत में लिखा है कि इमान बगैर इमाल के मुर्दा है लेकिन आपको फखर ना करें कि मेरे इमाल बड़े च्छे है अच्छे इमाल भी इमान ही के वसीला से मिलते है क्यों जी ज़रा हैलेलिया कहिएगा आमीन कहिएगा यदि अगर मैं और आपको अच्छा काम कर लेते हैं तो वो भी खुदा का दिया हुआ इमान है ना अगर मेरे किसी भेन को या भाई को किसी पर तरसा जाता है कि चलो मैं इसकी सौपचास मदद कर दूँ तो वो भाई भी तो खुदा दिल में डालता है कि कर दो और हम बच्छों को भी ये तर्बियत देते हैं और देनी चाहिए बच्छपन ही से देनी चाहिए जब आप उन्हें जेब खर्श देते हैं न याद रखिए मैंने बड़े बड़े ओलमा जन्हें हम मसीही कलीसिया के रहनमा कहते हैं उन्होंने क्यासी का बच्छपन में मा ने जतने पैसे दिये कहा इस में से तुने इतने पैसे खुदा की लिए शुकर गुजारी के लिए रखने और वो लोग जो बच्छपन से ऐसा करते रहे वो अज्जीम रहनमा बन गए देखें इनसान तो बेश्मार है दुनिया में मजभब भी बेश्मार है लेकिन मुझे और आपको क्या कहा गया है कि तुमने खुदा के नाम को इज्जत और जलाल देना है जब खुदा की मखलूक पर हम रहम करना सीख जाते हैं तरस खाना सीख जाते हैं एक और लफज है इनसाफ करना सीख जाते हैं तो गोया खुदा की वो खुबियां खासियते हम में नजर आती है इबराहम का इमतहा हुआ और वो पास हो गया पुरी कानी धुराने की जरूरत नहीं है ना वो काम्याब हुआ उसके बाद उसका रुत्वा भी अब बढ़ता जा रहा है अजीजों खुदा हमें चोटी चोटी बातों में समझाने के लिए सिखाने के लिए हमारा इमतहा लेता है कि हम पूरा उतरते हैं के ने और मैं बरमला ये कहता हूँ कि देखे मैं भी एक देहती पासमा का बेटा होना और मैंने भी अपनी खिद्बत का आगास सिफर से शिरू कियाना और ये मैं बड़ी दफ़ा कहता हूँ अगर खुदा ने कोई खास बरक दी है तो वो मेरा फखर नहीं है ये नहीं मैं कहूंगा मेरा हक है हक नहीं है वो खुदा का फजल है उसका तर्स है और फिर मैं अपनी कलीसिया को देखता हूँ पचास साल पहले वाली कलीसिया और सो साल पहले वाली कलीसिया उनके बारे में पढ़ता हूँ जिनकों मैंने देखा है अब मैं खुदा का बारहा हा शुकर अदा करता हूँ खुदामन तेरा शुकर हो तुने उनको जो तुझ पर इमान लाए उस इमान के वसीला धेरों बरकात से माला माल किया है इबरहाम पेरी बेनों और पेरे भायों इमान के वसीला रास्त माजगिना गया उसके जो इमाल का इमतहा है वो बाद में होता है अब हम सब याद रखें कि खुदा की नजर में जो मकबूल ठहरे हैं चाहे वो इबरहाम की नसल से थे या इबरहाम की नसल से नहीं थे वो खुदा के फजल ही से उसकी नजर में मकबूल ठहरे खुदा गयर अक्वाम को भी वरकात से नमासता रहा उसका सूरच हर नेकोबद पर चमकता रहा खुदा ने कभी ये तफरीक नहीं की कि हवा में जो आक्सिजन है वो सिर्फ इमानदारों को ही मिले वो बे इमानों को भी इस खुबसरत नमत से नमासता है और आप जानते हैं आक्सिजन ना मिले तो हम इस जहाने फानी से कूच कर जाते हैं पानी ना मिले तो हम इस जहाने फानी से कूच कर जाते हैं ये कितनी बड़ी निमत है किया हमने इन दो बड़ी निमतों के लिए खुदा का शुकर अदा किया है ये इस गुसे में रहते हैं कि खुदावन्दा हम तो मांग के खाते हैं खुदावन्दा तु दितनी है अक्सर कहते है मेरे पास अक्सर क्लीश है के लोग आते है कहते हैं जी मदद करो मैंने कहा भी काम करो कहते हैं जी गुजारा नहीं होता क्यों नहीं होता कहना है निके निके बच्चे ने मैं कहा किने नहीं कहना आठ तो फिर मैं कि खुदा से मांगो आपका इमान है कि जो बच्चा इस दुनिया में आता है खुदा उसको देता है फिर ये भी तो नेमत बरकत है ने कि तुने आठ पैदा किये है ये भी बख्षे शैस में भी खुदा का शुक्र अदा कर आप पुष्टाता कि मैं खुश हो कि तेरी खाहश थी तेरा शौक था खुदा ने तुझे ये नेमत दी ये बरकत दी अब उस से मांग मांगो मैंने का हम भी मैंने का हम भी नौ थे तू आठ कहता है और आपको पता है पराने वक्तों में आठ नौ तो बड़ी आमसी बात है आज के दस बारह भी मैंने देखे हैं लेकिन देखें खुदा से जुड़े रहें पवस्त तरह शजर से और उमीद बहार रख जब खुदा ने फिर इमान रखें न कि अगर खुदा ने जिस बच्चे को इस दुनिया में भेजा वो देखा भी तो उसने क्या मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा ढूंडो तो पाओ के अगर खुदा एक दिहाती पासमां के इतने सारे बच्चों को रोटी दे सकता है ये एक मजदूर के बच्चों को दे सकता है तो वो हर एक को दे सकता है लेकिन खुदा पर इमान जरूरी है वो देता है उलाद भी बक्षिश है खुदावन की तरफ से थोड़ी हो या ज्यादा हो ये उसकी रहमत है उसका फजल है लेकिन उसके साथ जुड़े रहें उसे मांगें वफदार बन कर कि खुदावन दा ये तेरे हैं तो ने मुझे दिये हैं बेशक मेरी भी खाहश है लेकिन फजल तेरा है अजीजो फिर फखर करता है एक शक्स जो यहूदी है श्रीयत में कि मैं मक्तून हूँ भी इबरहाम क्या मक्तून था मक्तूनी का सिल्सला तो बहुत बाद में शुरू हुआ न वो तो बहुत बाद में शुरू हुआ और से पहले तो मक्तूनी और ना मक्तूनी का सिल्सला नहीं था मक्तूनी से मुराद खतना और खत्ना ना करवाना यह तो खुदा ने तुमें चुनने के बाद एक महर लगा दी है कि यह एक निशा है अजीजों उस पे भी फखर करना जो हमारा दावा है गलत है उसके वसीला से भी हम रास्त बाज नहीं ठैर दें ना इमाल के वसीला से ना खत्ने के वसीला से मकतून होने के वसीला से खुदा की नजर में ये एक निशान है जो एमान की रास्त बाजी पर एक मोहर की गई है अजीजों खुदा मकतूनों का भी बाप है और ना मकतूनों का भी बाप है यहुदियों शरीयत रखने वालों का भी बाप है और जिनके पाश शरीयत है नहीं उनका भी बाप है ख़दा चाहे को गरीब है चाहे को अमीर है वो सब का खालग मालग वारस है अब इबरहाम को वारस बना दिया गया उसको बरक दी गई उसको कौमों का बाप कहा गया और उसको इमानदारों का बाप भी कहा गया कितना बड़ा अजास उसे मिलता है और यजीजो ये हमें भी मिल सकता है लिखा है इसी वास्ते वो मिरास इमान से मिलती है ताके फजल के तोर पर हो और वो वादा कुल नसल के लिए काइम रहे इसलिए हमने यह सी कहा है कि हम भी इमान लाने के वसीला से अबरहाम के खंदान में शामल होते हैं बाप अबरहाम के खंदान में हम शामल होते हैं इमान के वसीला से और यह सबक जब हम सीख जाते हैं तो उसके बाद जो आहम सबक आता है वो यह है खुदा चाहता है कि वो तुम्हें यह सिखाए कि मैंने गोद खाली करके बेटे को दुनिया में भेजा अपने आप को जहर किया कि मैं वो शक्सित हूँ जो कादर मुतलिक हूँ वो दुनिया में आया और उसने अजीजो यह कहा कि कोई मेरे वसीला के बगएर बाप के पास नहीं जा सकता है पहले इमान का सबक मिलता है फिर किस के वसीले अगर आना है इमान के वसीले तो वो है यह सुमसी के वसीला लेकिन इमान के साथ फजल का दर्स दिया जाता है ताकि खुदामन की कुद्रत और जलाल जहर हो लिखा है उन्हीं स्वायत में और वो जो तक्रीबन सौ बर्स का था बावजूद अपने मुर्दा से बदन और सारा के रह्म की मुर्दगी पर लिहास करने के इमान में जईफ ना हुआ उसने यह नहीं कहा कि मैं बुड़ा हूँ जस्मानी लिहास से मैं कमजोर हूँ तो क्या हम शक करेंगे हम भी शक नहीं करेंगे हम यह इमान रखते हैं कि खुदा सब कुछ कर सकता है और अजीज़ो इसी लिए खुदा ने इबरहाम को रास्तबास ठैरा है और वो रास्तबास गिना गया है तो इमान के वसीला से इमाल के वसीला से नहीं मैंने आपको एक दिन बताया था कि दुनिया में कुछ ऐसे लोग बड़े बड़े लोग वो कठे हुए हैं और उन्होंने कोशिश की है कि दुनिया के जो कुछ मजभाब है ना बड़े बड़े इनको कठा करके तो एक मजभ काइम किया जाए जिसका नाम हो दीन इबरहीमी कि वो खुदा का बड़ा ही पसंदीदा शक्स था रास्तबास गिना गया भी ठीक है वो तो गिना गया लेकिन वो दूसरे सबग को भूल जाते हैं कि दीन इबरहीमी में तो आप आगए इमान के वसीला से कि ये खुदा का बंदा है ये इमान ले आया पर अब तुम्हें दूसरा सबग कैसे कह गया है कि ये स्बमसी के वसीला से आपने खुदा के पास पह Flynnचना है ये स्बारेवान लाँवगे इबरहाम भी वो सब मनजर खुदा का और उसके कुदरत का देख चुका था और दाओत भी देख चुका था मुसा भी देख चुका था पेरी बेहनों और पेरे भाईो खुबसरत आएद लिखा है जिसने हमारे खुदावन येस्व मुसी को मुर्दों में से जलाया वो हमारे गुनाहों के लिए हवाला कर दिया गया और हमको रास्तवाज ठहराने के लिए जिलाया गया जिन्दा किया गया लिखा है अगर वो ना जी उठता तो हमारा इमान बेफाइदा रहता जिस पर हम जोर दे रहे हैं ना कि यस्व मुसी पर इमान के वसीला से और यस्व मुसी की तारीफ हमने बीसियं दफ़ा की है सुनी है कि वो अलफा है और वो उमेगा है वो अवल है और वो आखर है ना उसका कोई शुरू है और ना उसका कोई आखर है और यह भी सुना है कि खुदा महबत है और खुदा रू है वो जहार हुआ जिस्म की सूरत में और आप रूहलकुद्स की तरब पर रूहलकुद्स की के वसीला हम पर जहर होता है और अर जगा मौजूद होता है आई जिस अपनी सारी कमज़ोरी में बे शक माली परिषानिय बे शमार है जितना कोई बड़ा है, जितना कोई बावसाइल है, उतने ही उसके मिसाइल है यह मत सोचिएगा कि वजीर आजम या बातशाय के मिसाइल नहीं होते हैं यह मत सोचिएगा कि फुलादमी आपको आपकी नजर में लखपती या करोड़पती नजर आता है नहीं उसके अपने मिसाल है अजीज़ों मैंने बहुत सरे दोस्तों अजीज़ों से पूछा है जो यॉरोप और अमरीका में रहते हैं कि आप एक अजाद मौाश्रे में रहते हैं सुनाएं आप अजादी से अपने अकीदे का परचार कर सकते हैं तो उन्हों ने मुझे हजारों मसालें बताई हैं कि नहीं वहां भी बहुत सरी रिकावटे हैं कि जब हम अजादी से अपने दीन की अकीदे की तबलीग करते हैं तो दूसरे लोग क्या कहते हैं जी ये हमारे जजबात को मजरू करते हैं इस बहानिय अदालतों में चले जाते हैं यानि कोई न कोई रिकावट जो है वो वहां नज़राती है मैंने ऐसे गिरजगर देखें याउरोप में जहां मुझे पेगाम सुनाने का मौका मिला अजीज़ों ये जो साउंड सिस्टेम है न हमारा इसकी आवास उस बिल्डिंग से बाहर नहीं जानी चाहिए अगर पुडोसी के घर तक वावास से लिग गई तो वो भी अदालत में जाके आप पर केस कर सकता है कि इनके शोर से मुझे तकलीफ है कुटे के भाऊंकने से जो आपने रखाया पुडोसी आप पर केस कर सकता है आप लौड स्पीकर पर तबलीग करेंगे तो केस कर सकता है देखिए हर मौाशरा में कितनी अजीब औगरीब रकावटे हैं अगर हमारे लिए चंद रखाव्टे हैं तो देखें कुछ मौजे भी है ना मौज है ना कितना उन्ची वाज में हम साउंड सिस्टम लगाते हैं मैं आपको बढ़ी ये मजाया कहानी बताता हूँ ये हकीकी वाकिया है अपने ही जो चर्चेश हैं ना तन्जीम के हमारी मुझे वहां में माने खुसी बलाके बठाते हैं बड़े प्यार से इज़त से और चोटा सा हाल है और दो बड़े बड़े ये जो आप स्पीकर देखते हैं ना साउंड सिस्टम वाले इन से चार गुना बड़े छोटे से हाल में और फुल आवास और मैं बलड प्रेशर वाला बंदा हूँ मेरी फिर सरदर्चिरो हो जाती है तो मैं हाथ जोड के बाहर आजाता हूँ अब देखें मैंने पता नहीं हजार बार उने का कि यार बुडे लोग भी यहां बैटे है बिमार भी बैटे हैं इतनी आवास ठीक नहीं है फिर जो मैंने साइंस पढ़िया उसका भी बताता हूँ कि इतनी आवास होनी चाहिए कानों के लिए जो मुनासिब है और जो दिमाग के लिए मुनासिब है फिर जब शादी हाल में जाते हैं तो वहां भी ऐसा ही है तो मैं शादी हाल में भी जब मुझे वो पहली सीट पे बठाते हैं ना तो मैं तरला डाल के पीछे जाने की कोशिश करता हूँ फिर उखते हैं ने नहीं आप मैं माने खसूसी हैं और गिर जागरों में जब मैंने देखा ना के सौंड सिस्टम वाले नहीं बाज आते तो कई बार ब है पुड़ोसी भी बिचारे चुप-चाप हैं और वहां जो हाल में बैटे हैं वो भी कितने मजबूर हैं और हम कितने खुश हैं कि देखो मैं कितनी खुशी से अजादी से मजभ की परचार कर रहा हूँ भी एक और सा मजभ है जो दूसरों को तंग करें यह मौशरे की एक अकासी की है मैंने एक तस्वीर पेश की है कि खुशा मुशरों में हमारे लिए इमतहां का महौल भी पैदा करता है और कही कही दफ़ा हमें अबलीस के स्पूर्द भी कर देता है कि चाल फर जा मावरूला था कही दफ़ा बनी इसराइल को गैरक्वाम के स्पूर्द कर दिय गया यह पड़ी है ना अपने बाइबल की तारी और गैर कोमों ने मार मार के उनका सत्यनास कर दिया था और यहां तक कि उने वो मुलक के किनान चोड़ के भागना पड़ा और वो दुनिया जहां के बहुत सारे मुलकों में तित्र बित्र हो गया है अजीज़ों जब हम इसे ठीक कर दे सीखे जरा यह भी आएं अबरहाम की खुबसूरत मिसाल कि वो उसने खुदा का इमताहन नहीं लिया उसने कहा ठीक है जो दोन की कहानी पड़ेंगे तो उसने इमताहन लिया था चक किया था खुदा को हम भी कहरते हैं आए खुदावन्दा पहला मिनू आए शेय दे पहले मुझे वो शेय दे ये करते हैं ना तन्जीमों में भी हम करते हैं एमिशन सानुकी देगी एक तन्जीम सानुकी देगी अपनी किन्वेंशन ते बुला रही है बस पेजेगी के नहीं बस चे लंच बक्स मिलेगा के नहीं हम इस तरह की शरायत रखते हैं आप तो तू कहते हैं मेरे हुकमों पर अमल कर तूने मुझे रहने के लिए अच्छा मकान नहीं दिया खाने के लिए अच्छी चीज़े नहीं दी मैं तेरी तारीफ क्यों करू अजीजों खुदामन का शुक्र अदा करें इस इसलामी देश में बेशक मिसायल है हर मुलक में है लेकर यह उसका फजल है कि उसने हमें यह अजादी अजादी की भी हद होनी चाहिए ना यह अजादी दे रखी है कि हम अपनी मर्जी से खुशी से यस्व की बशारत कर सकते हैं खुश्खबरी का पैगाम दे सकते हैं अपने इमान की तबलीग कर सकते हैं आएं आज का जो खास मजमून है उस पर गवर करें कि खुदा का वादा इमान के वसीला ही मुस्र होता है बे इमान रहेंगे तो फिर भड़क जाएंगे और ये गवराईए ना कि आपके खानदान में बच्चे ज़्यादा है खर्च ज़्यादा है कुई बात नहीं चाइना कितना बड़ा मुल्क है कितनी अबादी है उसकी और आज अगर उसकी तारीख देखे तो उनीस सु संदाली में बलके उनीस सतर तक वो हमसे बहुत पीछे थे और वो देहरिये हैं वो खुदा परिमान नहीं रखते इतनी बड़ी अबादी को खुदा ने कितनी बरकात से नमास दिया है और रजीज़ों वो भी चांद पर पहुंच के हैं देखे ज़्यादरा खुदा मकतौनों और ना मकतौनों दोनको प्यार करता है वो चाहता है के हर कोई सीखे हर कोई सीखे है हम खुदा की इन सारी नेमतों के लिए उसका शुकर अदा करें खुदा मन से कहें के तु बला है और तेरी शवकत अबदी है शुक्र गुजारी की दुआ के लिए पादरी अल्यास अश्टफ साब आएंगे और आज के जिन्दगी बक्ष किलाम के लिए खास दुआ मांगेंगे फिर जो बीमार हैं मुसुदाबाद में भाई जवेद उनके भाई भाई को चट से गिरने से चोट लगी फिर भाई हरुनावद है और भाई अन्वर है ठीक है लेकिन खुदा चुकर है हमारी बैन मिस्स प्रफेसर सेमन अख्तर भी बिलकुल ठीक है और बहुत सरे मेरे दोस्त भाई आज खास तोर पर हमारे सेमिनरी के तालविलम है भाई वसीम हमारे दरम्यान बैठे हैं खुदावन का शुकर है उनकी मिस्स एक महीना तक भी मार रही है जीज़ को गलत टीका लग गया इंजेक्शन लग गया उनको उसका रियक्शन हुआ और वो बेहुशी में चली गए और वेंटिलेटर पे रही आक्सिजन लगती रही और दमागी अमराज के जो डॉक्टर्स थे वो अलाज करते रहे यनि बिलकुल नाउमीदी में खुदावन ने उस खंदान को एक इतने खुबसूरत उमीद बख्ष दी कि वो अब बिलकुल ठीक है अब ड्यूटीवर है हमारी वो बेटी स्टाफ नर्स है सोशल स्क्यूरिटी हस्पाल में आज वो वहाँ बैठी है यहां भाई वसीम बैठे है शाबाश खुदावन ने दौाओं के वसीले आपकी सुनी है उनके साथ मेरे भाई आसफ बैठे हैं उनके बेटे को खुदावन ने आला कामयाब यता की है यनिवस्टी में देखें खुदावन की नेमते अगर वो बिमारी से हमें चुड़ा सकता है दुक्स तकलीफ से चुड़ा सकता है तो पके रहें अगर बीमारी में रहने भी देता है तो भी उसका शुक्र अदा करें बाई मैनुल साबी की बेटी मैं इतना खुश चोटी सी प्यारी सी बच्ची और मैं देखते हैं इतनी इतनी किताबें पढ़के नौसो हजार नंबर लेना और अजीज हर बात में खुदावन का शुक्र अदा करें और बीमारों को भी जरा याद कीजिएगा बाई हरून आबद को मैं मेरे खालत दस दिन हो गए हैं शायद मैं उन्हें मिलके आँ उनके घर में और उस दिन मुझे नहीं पता था कि मिस्स वसीम भी बीमार है उनका गला बंत है अनके लिए भी दौा मांगिएगा खुदावन राहम करने को वाला है वो सुनता है और आज का जो खबसरत प्रेगाम है वो है इमान के हवाला से है और इमान के लिए गरीब अमीर का फरक नहीं है मखतून ना मखतून का फरक नहीं है यहुदी और युनानी का फरक नहीं है मसीही और गहर मसीही का फरक नहीं है वो जो खुदा पर इमान लाते है यहुआ पर इमान लाते है खुदा उनकी सुनता है आए चांद लमों के लिए अपने सरों को जिकाएं और शुक्र गजारी कि इस दुआ में शामल हो खुदाई कादरे मुतलिक हम तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं तेरी सारी नेमतों बरकतों बक्षिशों के लिए और सबसे भड़कर तेरा शुक्र करते हैं तू हम से हम किलाम होता है हमें ये एजाज अता करता है कि हम तेरी आवाज को हम तेरे किलाम को सुन सकें इस बड़े एजाज के लिए इस रुत्बे के लिए हम तेरा शुक्र करते है कि तू अपना पाकिलाम हम पर नाजल फरमाता है और तेरा शुकर करते हैं कि तू अपने खादमों के वसीला अपनी कलीसिया से हम कलाम होता है आज तेरा शुकर करते हैं कि तू अपने बंदा के वसीले हम से हम कलाम हुआ तेरा शुकर करते हैं तेरे बंदा के लिए तेरे बंदा के घराने के लिए जिन्होंने बड़े ही आसान लहजे से तेरे किलाम की अमिक बातों को हम पर वाज़ तौर पर जाहर किया तेरा शुक्र करते हैं तेरी सारी नेमतों बरकतों बक्षिशों के लिए जो तु हमें फ्याजी के साथ अता करता है ये तेरा ही फजल है कि आसे हम अपने अपने घरानों में बाबरकत नजर आते हैं इसमें हमारी मेहनत नहीं बलके ये तेरा फजल है तेरा शुक्र करते हैं तेरे खादम अपने रहनुमा के लिए जिनके वसीला तेरे किलाम की खुबसूरत बाते हमने सीखे और आज उन तमाम अजीजों को जो बिमार हैं उन्हें भी तरी हज़ूरी मेलाते हैं एलडर अरशाद के लिए उनके घराने के लिए जो हमेशा खुदान तेरे घर में इशायर अरुबानी के सामान को लेके आते हैं अपने बंदा के घराने को बड़ी बरकत दे और इसी तरहे भाई जावेद के भाई शिकील के लिए जो इसलामबाद होस्पिटल में दाखिल है खुदम तो अपने बंदा के साथ हो सहत, सलामती और तंदरुस्ती से नवास हारुन आबद के लिए खुदम तेरा शुकर करते हैं जो पहले से काफी बेहतर है और इसी तरह मिसिज प्रोफेसर सेमूल अक्तर सहबा के लिए तरी हजुरी में चुकते हैं मिसिज वसीम सहबा के लिए तेरा शुकर करते हैं और आज जतने नाम तेरी हजुरी में पुकारे गए हैं इमान रखते हैं कि तू सब को नाम बनाम जानता है इमानदारों के सारे नामों से तुवाक्फियत रखता है रहम कर सब पर रहम कर तेरे बेटे ये सुमसी के कुदूस नाम में मांगते हैं खुदावन का शुक्र करते हैं